दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने आईफोन में ये जो रिमाइंडर्स ऐप होता है इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। ओके, कैसे यूज़ करना है, सबसे पहले जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपको मिलेगा इस टाइप का इंटरफेस। ओके, यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको नॉर्मली अगर रिमाइंडर ऐड करना है तो आप सिंपली न्यू रिमाइंडर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो भी टाइटल डालना है डाल दीजिए। फॉर एग्जांपल लेट से आपको कुछ लाइक कोई मीटिंग में जाना है या फिर कल कहीं घूमने जाना है या फिर जो भी आपको लिखना है। फॉर एग्जांपल मान लेते लिख देना है कि मीटिंग। ओके, जैसे जस्ट फॉर एग्जांपल हम बता रहे हैं, मीटिंग लिख दिया। कुछ नोट्स ऐड करना है तो ये भी लिख सकते हैं कि कहाँ जाना है या फिर क्या करना है, जो भी आपको लिखना हो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उसका डिटेल्स पे क्लिक करिए, यहाँ पे रिमाइंडर सेट कर सकते हैं, डेट का कर दीजिए यहाँ पे, ठीक है। इस टाइप से जो भी डेट को करना हो उसको कर दीजिए। उसका टाइम यहाँ पे ऑन करिए और यहाँ पे जिस भी टाइम आपको चाहिए हो नोटिफिकेशन वो कर दीजिए। और भी चीज़ें हैं लाइक जैसे अर्ली रिमाइंडर यहाँ पे क्लिक करके सेट कर सकते हैं, जैसे वन डे बिफोर या इस टाइप से भी। ओके, कि मतलब उस दिन तो आएगा ही आएगा जिस दिन आप यहाँ पे सेट करेंगे, बट उससे लेट से दो दिन पहले भी आपको एक आ जाएगा रिमाइंडर, ठीक है। इस टाइप से सेट कर सकते हैं। रिपीट अगर आपको चाहिए कि ये लाइक डेली रिपीट हो या फिर वीकेंड्स में या ईयरली रिपीट हो तो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको सेट करना मंथली रिपीट होना है, सेट कर दीजिए। एंड कब होना है रिपीट, यहाँ पे क्लिक करके एंड रिपीट डेट की एंड जो है वो भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं कि इस डेट के बाद एंड हो जाएगा, या फिर रिपीट फॉर एवर करना है तो यही सेलेक्ट रहने दीजिए। ओके, यहाँ पे आप लोकेशन ऐड इनेबल कर सकते हैं कि पर्टिकुलर लोकेशन में ही आपको रिमाइंडर आए, ठीक है। यहाँ पे when messaging on करके और यहाँ पे कोई पर्सन चूज कर सकते हैं जिससे जब आप उससे बात कर रहे होंगे तब आपको दिखाएगा रिमाइंडर। ओके, इस टाइप से। और भी नीचे है इमेजेस वगैरह ऐड कर सकते हैं, कुछ यूआरएल वगैरह डाल सकते हैं। प्रायोरिटी पे क्लिक करके यहाँ पे क्या प्रायोरिटी है इसकी, लाइक बहुत ही हाई प्रायोरिटी है, आपको करना ही करना है तो वो सेट कर सकते हैं, अदरवाइज जैसे नॉर्मल है तो वो सेट कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली आप ऐड पे क्लिक कर देंगे। ओके, लिखा है no early notification will be sent since the time has already passed. Okay, तो आ, क्योंकि दो दिन हमने सेलेक्ट किया था ना, और आ, यहाँ पे जो टाइम हमने सेट किया है वो भी जस्ट दो दिन से कमी का है तभी वो दिखा रहा है, ठीक है। आप सेट करेंगे जब टाइम गैप होगा तो वो दिखाएगा, आपका इस टाइप से सेट हो जाएगा। अब यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं, यहाँ पे एक रिमाइंडर सेट है। और सेट करना है सिंपली इसी टाइप से क्लिक करके यहाँ पे जो जो आपको सेट करना हो सिंपली ऐड पे क्लिक कर दीजिए, ऐड हो जाएगा इस टाइप से, ठीक है। और जो भी आपने सेट किया होगा टाइम वगैरह उस टाइम पर आपको नोटिफिकेशन जो है मिल जाएगा, रिमाइंडर की नोटिफिकेशन आ जाएगी। ओके, आप यहाँ पे लिस्ट्स भी बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे ऐड लिस्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपने एक लिस्ट बना दी कि कॉलेज की अलग है ना, लाइक घर की अलग, इस टाइप से, या फिर मीटिंग की अलग, मतलब वर्क की अलग। तो फॉर एग्जांपल मान लेते हैं हम बना देते हैं कि जैसे होम, ठीक है, कि आपको हो घर से रिलेटेड रिमाइंडर कि आज ये लाना है, कल वो लाना है, ये सब अगर चाहिए या कहीं जाना है इस टाइप से, तो आपने बना लिया, ठीक है। जस्ट फॉर एग्जांपल आपको बता रहे हैं, ये लिस्ट बना लिया। अब इस लिस्ट में आप सिंपली रिमाइंडर ऐड कर सकते हैं इससे रिलेटेड जो भी है, ठीक है, कि कहीं जाना है या कुछ भी है, कि कोई पार्टी अटेंड करनी है, ओके, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं उस टाइप से। और यहाँ पे डिटेल्स वाले इन्फॉर्मेशन वाले आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे सिंपली जो भी रिमाइंडर डेट वगैरह सेट करनी है वो सेट कर सकते हैं, टाइम वगैरह भी यहाँ पर सेट कर सकते हैं। डन पे क्लिक कर देंगे, ये ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप से आप लिस्ट भी क्रिएट कर सकते हैं। लिस्ट वगैरह अगर डिलीट करनी है, साइड में स्क्रॉल करेंगे, इस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करेंगे, डिलीट हो जाएगा, उसमें जो भी रिमाइंडर्स होंगे वो भी डिलीट हो जाएंगे, ओके। और ये जो माई लिस्ट है इस टाइप से, इसको भी आप चाहें तो यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं। इससे डिलीट करने से होगा क्या, आ, सारे जो भी रिमाइंडर्स हैं आपके वो सब डिलीट हो जाएंगे। इस टाइप से आप जो है रिमाइंडर्स ऐप यूज़ कर सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए।